नमस्कार मेरीना शर्मा स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं साउथ हिंडियन की फेमस रसम उसे हम रसम टी भी बोल सकते हैं और ये इसमें इतने अच्छे मसाले डलेंगे कि हम उससे हमारा इम्मिनिटी सिस्टम बहुत स्ट्रोंग होगा और साउथ में तो इसे आम तोर पर बहुत पिया जाता है वो चावल के साथ इडली के साथ भी इसे खाते हैं और ना भी इसका मन हो सूप की तरह भी वो पिया जाता है इसे काफी बिमारियों से बचा जाएगा जैसा कि ये करते हैं साथ ही इसके में दो टिप भी दूंगी आपको पहले मैं टिप देते हूं तो चलिए शुरू करते हैं कई बार हमारी पूरी या रोटी चिपकने लग जाती है बेलन से अच्छे से वो बिलती नहीं है तो इसका एक सोलुशन मैं आपको बताती हूं अपने बेलन को आप कुछ देर के लिए फ्रीजर में रखते हैं तो इससे क्या होगा कि हमारी रोटी बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं जब पूरी भी हो या रोटी हो दोनों ही बहुत अच्छी बनेंगी और बड़ी अच्छी फुली फुली बनेंगी इससे जो ज़्यादा आटा रहता ह है वो भी नहीं चिपकेगा तो यह थी मेरी पहली टीप तो चलिए मैं रसम मसाला बताती हूँ आपको मैंने लिया है एक बड़ा चमच सौफ का एक चमच साबूत धनिया पान से चार लॉंग पान से दस काली मिर्च काली मिर्च भी हामयारी इमुनिटी सिस्टम को बहुत स्ट्रोंग करती है एक इलाइची हरी साबूत लाल मिर्च है यह है चने की दाल दो बड़े चमच चने की दाल है दो बड़े चमच उड़त की दाल है यह तूर की दाल है हर नहर की दाल ये भी दो बड़े चमच है अद्रक लिया है अद्रक की जगए आप सोंठ भी ले सकते हैं गार्लिक है यह मैंने पीसी हुई फॉम में दालचीनी ली है एक चमच जीरा है एक टमाटर की प्यूरी ली है मैंने इमली भीगी हुई भीगों के अच्छी तरह से रखा हुआ ऐसे मैंने एक बारी कटा टमाटर है यह ओप्शनल है आपका दिलकरे डाल सकते हैं कड़ी पत्ता अब हम अपने सभी मसालों को अच्छे से रोस्ट करेंगे इनको इतना भून लेंगे कि अच्छे सी खुश्बू आने लगे जलाना नहीं है हमें इसे अच्छे से भून लेंगे इसे हम धीमी आज पर जब इसकी अच्छे सी खुश्बू आने लगे और थोड़ा सा कलर चे देखी बहुत अच्छी तरीके से भुन चुके हैं हमारे और मसाले और खुश्बू भी आ रही है अब हम इसमें गार्लिक और अदरप की मैंने चुट-चुट पीसिस में काट लिया है इसे इसे भी हम मसाले के साथ ही हलका सा रोस्त करेंगे थोड़ी सी हींग डाल देंगे अब हम इसे ग्राइंड करेंगे देखिए बड़िया मसाला तयार हो गया हमारा रसम का आप ज्यादा क्वांटिटी में भी इसे बना कर रख सकते हैं स्टोर करके रख सकते हैं ये काफी दिनों तक आपका मसाला तयार हो जाएगा अब हम इसे एक पैन में लेंगे और खूब अच्छा सा पानी डाल देंगे इसमें ये हमें टी की जैसे पीना है तो इसलिए इसमें अच्छा पानी डलेगा साथ ही टमाटर डाल देंगे और इसको कम से कम हमें 15-20 मिनट तक आराम से पकाना है क्योंकि हमने साबूत डाले ली हैं तो दालों को अच्छे से गलने में काफी टाइम लगेगा तो इसको कम से कम 15-20 मिनट तक धीमी आज़ पर पकाएंगे और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे हल्दी डाल देंगे जितने भी हमने मसाले डाले हैं सभी हमारी इमिनिटी को बहुत स्ट्रोंग रखेंगे थोड़ी हींग डाल देंगे इसमें और इसे हम चलाते रहेंगे नमक डाल देंगे अब हम इसे ढख के 15-20 मिनट तक आराम से पकने देंगे बिल्कुल घिनी आज पर गुड पंदरा से 20 मिनट हो चुके हैं मेरी रसम को पकते हुए अब मैं इसमें गुड डाल दूँगे साथ ही मैं इसमें इमली डालूँगे इमली पहले नहीं डालनी है क्योंकि डालें गलेंगी नहीं इसलिए सबसे लास्ट में हम इमली डालेंगे इसको भी फिर हम 5-7 मिनट तक दोबारा पकाएंगे देखिए बिल्कुल बड़िया पतला सा हमारा सूप तयार है जो हमारी इमिनिटी को बहुत स्ट्रोंग रखेगा आप इसे बहुत अच्छी तरीके से कभी भी पी सकते हैं अब हम इसका एक थोड़ा सा छोंक तयार करेंगे आपकी इच्छा है छोंक इसको लगा सकते हैं नहीं भी लगाना हो कोई बात में आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं बड़िया रसम हमारी बिल्कुल तयार है पीने के लिए आप इसे टी की तरह भी पी सकते हैं सूप की तरह भी पी सकते हैं इडली के साथ भी से खा सकते हैं देखिए चावल के साथ भी इसे खा सकते हैं साउथ में इसे ऐसे ही खाये जाता है तो अगर आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक, शेर और कमेंट करना ना भूले अब मैं देती हूँ दूसरी टिप इसे वीडियो में मैंने आपको कोकोनेट मिल्क बनाना सिखाया था, कोकोनेट मिल्क बनाने के बाद जो ये बुरादा बज़ जाता है, हम इसको फेंकेंगे नहीं, इसके भी हम एक बड़िया सी चटनी तयार करेंगे इसमें हम हरी मिर्ट डाल के दहीं डाल देंगे, और ये पिसा हुआ, रोस्टिट किया हुआ चना है, इसको भी डाल देंगे, इसको मैंने पीस रखा है, और ये डाल के हम ग्राइंड करेंगे, इससे हमारी एक बड़िया सी चटनी तयार हो जाएगी हम इसमें नमक नहीं डालेंगे, नमक हम बाद में डालेंगे, क्योंकि नमक डालने से बहुत खटा पना जाता है, जब भी हम खाएं तब हम नमक डालें, तो ये थी मेरी दूसरी टिप, अगर आपको मेरी ये टिप अच्छी लगती हैं, तो प्लिस कॉमेंट बॉक्स में ज से बहँआ्द औ ये को Protest पम था जे जब इसे रिया हैं, तो इतो हम झालेंगे, क्योंकि नमक नहीं जालेंगे, क्योंकिए प्लिस कॉमेंगे टो इससमें ये औरोड़ियों, प्लिस से दजеैं, तो ये जए दोक्तभा दोने C Kwangषिय oxidationर जोश खंगे, क्योंकि अव्या, क्या